अच्छा हुआ इस वीडियो पे क्लिक कर दिया। ये वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो हो ही नहीं सकता। आज की वीडियो में आप सभी को यहाँ पे बताएंगे कि self study kaise kare, वो भी सही ढंग से। जी हाँ, बहुत से बच्चे self study करते हैं लेकिन सही तरीके से नहीं करते हैं, जिससे वो पढ़ा हुआ भूल जाते हैं। हाँ, उन्हें लगता ही नहीं कि यार मैं पढ़ा हूँ, दो दिन बाद वो भूल जाते हैं। तो इसके वजह है self study सही ढंग से सही तरीके से ना करना। self study अगर आप सही तरीके से कर लेते हैं तो आप जो भी पढ़ाई करेंगे वो हमेशा के लिए याद रह जाएंगे और आपको लगेंगे हाँ हम पढ़ाई किए हैं, है ना। हाँ, नहीं तो आपको लगेंगे आप क्या पढ़ रहे हैं ना पढ़ रहे हैं, दो दिन बाद चलो पता चला भूल गए हैं सब। तो इसलिए self study आपको सही ढंग से करने के लिए सीखने होंगे, जो कि आज की मैं वीडियो में बताने वाला हूं। आप सभी बहुत लक्की हैं जो इस वीडियो पे क्लिक कर दिए। आज की वीडियो में हम बताएंगे self study kaise kare सही ढंग से, ठीक है। बट उससे पहले ना कुछ student यहाँ पे हमसे क्वेश्चन किए हैं, उसका डाउट लिए हैं, तब आपको बताएंगे कि self study kaise kare वो भी सही ढंग से। इसी वीडियो में आपको बताएंगे। आप थोड़ा सा वीडियो पर रुक जाइए, बस एक student का डाउट लिए हैं, ठीक है। देखिए विद्यार्थी का क्वेश्चन था, उनका क्वेश्चन था, अगर आपका भी कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हम यहाँ पे सभी का डाउट लेते हैं, सभी का क्वेश्चन लेते हैं, है ना। उनका क्वेश्चन था कि सर कितने बजे उठें और कितने घंटे पढ़ाई करें। जी हाँ, उनका क्वेश्चन था भाई कि कितने बजे सुबह उठें सर और कितने घंटे हम पढ़ाई करें। अगर आपका भी ये क्वेश्चन है तो आज यहाँ पे समझ लीजिए, सीख लीजिए। देखिए आपको सबसे पहले ना सुबह छः बजे जगना है। जी हाँ, आप कहेंगे सर सुबह छः बजे, आप शॉक्ड हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि सभी टीचर कहते होंगे चार बजे जगो, तीन बजे जगो, पाँच बजे जगो, लेकिन मैं आपको ऐसा कुछ भी नहीं कहने वाला। मैं आपको कहने वाला कि सुबह आपको छः बजे ही जगना है। जी हाँ, सुबह आप छः बजे नहीं जगते हैं तो आज से जगना शुरू कर दो भाई। सुबह छः बजे जगना है और आपको पढ़ाई नहीं करना है। जी हाँ, आप शॉक्ड हो गए होंगे, आप सोचते होंगे यार ये क्या बता रहा है। हाँ, लेकिन मैं आपको जैसा बता रहा हूँ आपको वैसा करना है, ठीक है। सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि सुबह आपको छः बजे जगना है और आपको पढ़ाई नहीं करना है। जी हाँ, पढ़ाई करना ही नहीं, आपको घूमना है, वॉक करना है, टहलना है, ठीक है। हाँ, उसके बाद देखिए कुछ दिन ऐसा ही करना है, लगभग दो से तीन दिन। जी हाँ, दो से तीन दिन आपको ऐसा ही करना है, सुबह छः बजे जगना और पढ़ाई नहीं करना, ठीक है। दो से तीन दिन करना। ऐसा क्यों करना ये भी मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। उसके बाद ना दो तीन दिन बाद आपको क्या करना, सुबह पाँच बज के तीस मिनट में आपको जगना है, वो आप आराम से कर लेंगे, क्योंकि आप दो तीन दिन यहाँ पे जो है लगातार छः बजे जगेंगे तो आप में हैबिट होते जाएंगे। आपको हैबिट धीरे धीरे बनाना है। साढ़े पाँच बजे जग के आपको जो है फिर पढ़ाई करना है, पाँच या दस मिनट पढ़ाई करना है। जी हाँ, आप साढ़े पाँच बजे जब जगेंगे तो आधा घंटा यानी तीस मिनट, थर्टी मिनट भाई यहाँ पे आपको फ्रेश होने में लगेंगे, सुबह जो सब फ्रेश करते हैं, ठीक है। फिर आपको पाँच दस मिनट किताब लेके थोड़ा सा बैठ जाना है, ज़्यादा नहीं, पाँच या दस मिनट, ठीक है।
दो तीन दिन तक ऐसा ही करते जाना है कंटिन्यू। फिर आपको पाँच बजे आप ऑलरेडी जगने लगेंगे, आपको प्रयास करना, अलार्म लगाना है, जो भी लगाते हैं अलार्म जहाँ भी लगाएंगे तो अपने से आ, कुछ दूरी पे फ़ोन को रखेंगे ताकि वहाँ पे पैदल चल के हम जाएँ सुबह सुबह और लाइट वहाँ पे ऑन कर दें बल्ब, ठीक है। तो पाँच बजे आपको फिर जागना है, फिर साढ़े पाँच बजे आपको पढ़ने बैठ जाना है। देखिए तीस मिनट आपको फ्रेश होने में लगेंगे, पाँच बजे जगेंगे, पाँच से साढ़े पाँच बजे तक में तीस मिनट आपको फ्रेश होने में लगा, फिर साढ़े पाँच बजे से आप पढ़ाई करने बैठेंगे, तीस मिनट आपको पढ़ाई करना है साढ़े पाँच बजे से लेकर छः बजे तक, ठीक है, तीस मिनट आपको पढ़ाई करना है। हाँ, फिर दो तीन दिन तक ऐसा ही कंटिन्यू फॉलो करना है, फॉलो करते करते फिर आपको साढ़े चार बजे जगना है, साढ़े चार बजे जग के तीस मिनट आपको मतलब फ्रेश होएंगे तो पाँच बज गया, ठीक है। पाँच बजे से लेके आपको क्या करना है भाई, पाँच बजे से लेके आपको जो है ना पाँच बजे पाँच बजे से लेके आपको छः बजे तक यानी वन आवर वन आवर आपको पढ़ाई करना। फिर दो तीन दिन ऐसा ही करना लगातार कंटिन्यू। फिर आपको ना चार बजे जगना है और तीस मिनट फ्रेश होने में टाइम देना है, ठीक है। साढ़े चार बजे से लेके छः बजे यानी वन पॉइंट फाइव डेढ़ घंटा आपको one point five hour one point five hour आपको पढ़ाई कर लेना है। डेढ़ घंटा सुबह के कितने घंटे पढ़ना चाहिए, सुबह डेढ़ घंटे पढ़ना चाहिए। और कितने बजे उठना चाहिए, तो चार बजे जगना चाहिए, तीस मिनट आपको फ्रेश में टाइम देना है और यहाँ पर डेढ़ घंटा पढ़ाई करना है साढ़े चार बजे से लेकर छः बजे तक। I hope आप ये समझ गए होंगे और आपको हैबिट इसी तरह से बनाना है, ठीक है, धीरे धीरे हैबिट बनता है। चलिए आगे एक विद्यार्थी और क्वेश्चन किए हैं, चलिए आगे एक विद्यार्थी और क्वेश्चन किए हैं। देखिए इनका क्वेश्चन है, हो सकता है आपका भी यही क्वेश्चन होंगे कि सर जो भी पढ़ते हैं ना वो ज़्यादा समय तक याद नहीं रहते हैं और रहते भी हैं तो वो भूल जाते हैं, तो उसके लिए हम क्या करें। विद्यार्थी का कहना था सर जो भी पढ़ते हैं वो ज़्यादा समय तक याद नहीं रहते हैं। क्या आपका भी ऐसा क्वेश्चन है? देखिए इसका क्या वजह हो सकता है, इसका वजह है कि आप जो भी पढ़ाई किए वो अच्छे से पढ़ाई नहीं किए, अच्छे से आप नहीं समझ पाए, अच्छे से आप नहीं सीख पाए, इसीलिए भूल जाते हैं। इसका ये भी वजह है। और दूसरी सबसे बड़ी समस्या है कि रिवीजन ना करना। जी हाँ, रिवीजन नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे, सच बता रहा हूँ। अगर आप अच्छे से पढ़ाई नहीं किए हैं, अच्छे से नहीं समझ पाए, अच्छे से नहीं सीखें, लेकिन आप रिवीजन करेंगे तो वो फिर आप बैलेंस में आ जाएंगे, मतलब अच्छे से समझ जाएंगे। लेकिन आप अगर अच्छे से पढ़ाई भी कर लेते हैं लेकिन रिवीजन नहीं करते हैं तो तो भाई आप भूल ही जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए आपको जो भी पढ़ना है वो ज़्यादा समय तक अगर चाहते हैं याद रखने के लिए तो आपको अच्छे से पढ़ना है, पहले समझना है और उसके बाद रिवीजन भी करना है। अब रिवीजन कैसे करना है, कब करना है और किस दिन करना है, सब कुछ बता रहा हूँ इसी वीडियो में, आप बने रहिए वीडियो एंड तक। और हाँ, एक विद्यार्थी और क्वेश्चन किए हैं, बट उससे पहले भाई का नाम जान लीजिए।
सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम गुलशन शर्मा और आप देख रहे हैं Gulshan math study channel. तो भाई आपका मोस्ट welcome है, मोस्ट welcome है Gulshan maths study channel पे। और आपका क्या नाम है मैं जानना चाहता हूं भाई, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपना नाम छोड़ दीजिएगा। और आप सभी कैसे हैं भाई, कैसे हैं आप सभी, कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा, ये भी बता दीजिएगा।
चलिए अब आगे देखते हैं, आप वीडियो पे बने रहिए एंड तक।
अब आगे है, पढ़ाई में मन नहीं लगता और मन लगता भी है तो ज़्यादा देर तक पढ़ाई नहीं कर पाता हूँ। देखिए हो सकते हैं आपका भी ये डाउट होंगे, आपका भी ये क्वेश्चन होंगे कि सर पढ़ाई में मन नहीं लगता है और लगता भी है तो ज़्यादा देर तक हम पढ़ाई नहीं कर पाते हैं, ऐसा क्यों होता है मेरे साथ? देखिए ऐसा इसलिए आपके साथ होता है कि आप क्या करते हैं भाई, जोश जोश में ना मोटिवेशन वीडियो देख लिया, कोई मोटिवेशन दे दिया या मोटिवेशन वीडियो देख के ना जोश जोश में पहले दिन ही इतनी ज़्यादा पढ़ाई कर लेते हैं, इतनी ज़्यादा पढ़ाई कर लेते हैं कि दूसरे दिन ना मेरा मन जो होता है वो इधर उधर भागने लगता है, समझ रहे हैं ना। तो आपको धीरे धीरे हैबिट बनाना है। कैसे हैबिट बनाना है, जैसा कि मैंने ये बता दिया, आपको इस तरह से धीरे धीरे हैबिट बनाना है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे क्वेश्चन पे आते हैं कि self study kaise करेंगे सही ढंग से, सही तरीके से। सबसे पहले ना self study अगर आप करना चाहते हैं, खुद से घर में पढ़ाई करना चाहते हैं, सबसे पहले ना आपको अपना गोल यहाँ पे सेट करने होंगे। आपको लक्ष्य यानी कितना, अगर आप बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं या कोई एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपको कितने परसेंट Marks चाहिए, ये गोल फिक्स करने होंगे। जैसे मान लो बहुत से बच्चे का कहना था सर मेरा पंचानवे परसेंट लक्ष्य है, पंचानवे परसेंट मेरा गोल है, ठीक है। तो 95% अगर आप लाना चाहते हैं तो इस तरह आपको पढ़ाई भी करने होंगे। लेकिन सबसे पहले गोल सेट कर लिया, बहुत अच्छी बात। सबसे पहले मेन अहम भूमिका निभाता है गोल सेट करना। आपको लाना कितना है, पंचानवे परसेंट। चलो अब इसी तरह से हमको पढ़ाई करना है, ठीक है। तो इसके लिए ना पंचानवे परसेंट के लिए सबसे पहले आपको सिलेबस को जानने होंगे। सिलेबस में कौन सा चैप्टर कितने Marks से हैं, मतलब कौन सा चैप्टर से कितने अंक पूछे जाते हैं परीक्षा में, कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर के हैं, ठीक है। आप चाहे class 10th के student हैं या class 12 के student हैं या तो क्लास 8, 9, 11, ये सब सभी के लिए ये वीडियो है, ठीक है। तो आप सभी को मैं कहूँगा कि सबसे पहले अपने सिलेबस को देख लीजिए, एक बार सिलेबस को देखिए कि किस चैप्टर से कितने नंबर पूछे जाते हैं परीक्षा में, किस क्वेश्चन से कितने नंबर पूछे जाते हैं, कौन सा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कौन सा क्वेश्चन ज़्यादा बार परीक्षा में आ चुके हैं और कौन सा क्वेश्चन नहीं आते हैं, ये सब आप देख लीजिए, ठीक है। हाँ, अपने सिलेबस में मिल जाएंगे आपको, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना, पढ़ाई का ना timetable सेट करना। जी हाँ, पढ़ाई का timetable सेट नहीं करेंगे तो बहुत आप पछताएंगे, इसके बिना कुछ हो ही नहीं सकता। timetable मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो पढ़ाई का timetable आपको सेट करना है कि कब आपको क्या करना है और क्या पढ़ना है, क्या करना है, क्या पढ़ना है, कब कैसे पढ़ना है, ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कितने समय तक पढ़ना है, हाँ, ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि timetable में आते हैं। स्पेशल एक वीडियो बना दिए हैं कि रिवीजन कब और कैसे करना चाहिए। देखिए रिवीजन करने का भी तरीके होते हैं, अगर आप सही ढंग से सही तरीके से रिवीजन नहीं करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप क्या पढ़ रहे हैं, क्या रिवीजन कर रहे हैं, है ना। तो इसलिए रिवीजन कब करना चाहिए और कैसे करना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, कितने समय तक पढ़ना चाहिए, ये सब के लिए हम स्पेशल वीडियो ही बना दिए हैं। यहाँ पे आपके सामने एंड स्क्रीन पे वीडियो आ रहे हैं, आप इस वीडियो पे क्लिक कीजिए और वीडियो को वॉच कीजिए, देख के समझिए, सीखिए।